हेलो फ्रेंड सबस्क्राइब कीजे हमारे Youtube चैनल को और इस बैल आइकन पर किलिक कीजे हमारी खास वीडियो सब से पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारे Youtube चैनल में दोस्तो अगर आप अपने चेहरे को एक नई चमक देना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए खास है क्योंकि इसके इस्तमाल से आप गोरी निखरी तोचा पा सकते हैं साथ ही अगर आपका चेहरे ड्राई है चेहरे पर रूखापन है तो उसको भी यह नमी परदान करेगा तो दोस्तो आप हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें ताकि आप एक भी टॉपिक मिसना कर सको शुरू करते हैं इस नुस्के को बनाना दोस्तो इस नुस्के को बनाने के लिए आपको दो इंग्रेडेंट की जरूरत होगी जो पुड़ापे के चिन्नों को भी दूर कर देते हैं और साथ ही स्कीन को नमी परदान करता है और स्कीन को शमकदार भी बनाता है और अगर आपकी स्कीन ड्राई है तो ड्राई स्कीन के लिए भी बहुत ही फायदेमंद माना जाता है दोस्तो आपने देखा होगा कि कहीं जल जाता है तो महाँ पर नाडिल के तेल का इस्तमाल करते हैं क्योंकि नाडिल के तेल नई स्किन को लाने में काफी हेल्प करता है दोस्तो यहाँ पर आपको नाडिल के तेल की मातर का विश्य जियान रखना है इसमें हमें दोस्तो एक चम्मच नाडल तेल का इस्तिमाल करना है जैसे कि आप वीडियो की माद्यम से देख रहे हो तो दोस्तो एक चम्मच नाडल का तेल उनने इसमें डाल दिया है उसके बाद दोस्तो आपको जो दूसरी चीछ चाहिए वो है दोस्तो विटामिन E का कैपसूल तो दोस्तो यहाँ पर हमें एक विटामिन E का कैपसूल इसमें एड़ करना है दोस्तो अगर आपको अपने चहरे पर गोरपन लाना है अपने चहरे की प्रोब्लम को दूर भगाना है यहाँ पर आपको vitamin E का capsule use करना ही होगा, क्योंकि दोस्तों जो भी गोरेपन की cream या fairness की cream होती है, या body lotion होते हैं, उसमें vitamin E capsule include होता ही है, क्योंकि दोस्तों vitamin E के capsule से ही चेहरे पर या skin पर cleaning आती है, shining आती है, और whitening भी vitamin E के दुआरा ही आती है, तो यहाँ पर आपको विटामिन E का एक ही कैपसूल इस्तिमाल करना है, क्योंकि अगर आप एक चम्मच कोकोनेट ओयल का यूज़ कर रहे हो, तो इसमें एक विटामिन E का कैपसूल ही आपको एड़ करना है, तो दोस्तो यहाँ पर आपको विटामिन E का कैपसूल इसमें करना है और किस तरह आप अपने skin पर whitening और shining पा सकते हैं अब अपना ये नुस्का बिल्कुल बनकर त्यार हो चुका है तो दोस्तो इसको apply करने से पहले आप सबसे पहले अपने skin को अपने face को अच्छे से wash कर लें साधे पानी से दोने के बाद दोस्तों आपको इसी इस तरह से उंपल से लेना है और अपने face पर 2-3 minute हलके हस से मसाज करनी है आपको इस तरह से trap आप अपने फेस पर अपने स्केन पर 2-3 मिनिट मसाज करेंगे और थोड़ा अच्छे से मसाज करनी है आपको, हलके हश्य करनी है ताकि यह स्केन में जा कर अच्छे से अपना असर दिखा सके और हमारे स्केन यानि हमें बहुत अच्छा फायदा इस नुसक्या क द्वारा मिल सके दोस्तो 2-3 मिनिट आप इस तरह मसाज करने के बाद इसे 10-15 मिनिट के लिए छोड़ देंगे और 10-15 मिनिट के बाद आप किसी नॉर्मल वाटर से आप अपने फेस को अपने स्किन को वाश कर लें अगर गुंगुना पानी हो हलका तो और भी ज्यादा बैस्ट रहेगा हम अपरिश स्किन को स्मूद करने के लिए वाइटनिंग लाने के लिए अगर गुंगुना पानी न मिल सेका तो आप नॉर्मल वाटर से ही अपने चेहरे को दो लें दोस्तो आपको ऐसा सफ्ता में एक दिन छोड़कर एक दिन करना है यानि तीन बार आपको यह अपने फेस थोड़ कर एक दिन करना है, दोस्तो यदि इस मुष्के को आप सफता में 3-4 बार यूज करेंगे, तो आपको चोकाने वाले रिजल्ट मिलने वाले हैं, मुझे उम्मीद है कि आपको ये जानकारी अच्छे लगी है, और आप इस प्रियोग को अवश्य करेंगे, और आप हमे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हमारे चैनल के रेड बेटन को दबा कर सब्सक्राइब कर लें, और बैल आइकन के निशान को भी दबाना ना भूलें, ताकि आप हमेरे आने वाले वीडियो को सबसे पहले पास सकें, और फायदा उठा सकें, तो फ्रेंड्स, आप इस उपाय को जरूर अपनाएए, और फायदा उठाएए, और हम मिलते हैं आप से अपनी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद